Hey guys, welcome to abhi techno. आज के इस वीडियो में हम एक्सप्लेन करने वाले हैं Cherry Movie को, जिसको डायरेक्ट किया है रूसो ब्रदर्स ने। अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूं कि रूसो ब्रदर्स ने एवेंजर्स इन्फिनिटी War और एंड गेम को डायरेक्ट किया था। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपको ये ग्राफ दिखाना चाहूँगा। इस ग्राफ में आप साफ साफ देख सकते हैं कि हमारा जो वीडियो देखते हैं उसमें से 99% लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। तो यार क्या कर रहे हो, अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये मूवी एक नॉवेल पे बेस्ड है जिसका नाम भी चेरी ही है। तो इस मूवी की शुरुआत होती है 2007 से, लेकिन फिर वापस से पीछे चले जाते हैं। इसका मतलब इस मूवी की शुरुआत जो है 2002 से करेंगे हम। उस समय हम देखते हैं कि चेरी जो है वो 18 साल का है और स्कूल में पढ़ाई कर रहा है। अब वहाँ पर उसे एक लड़की दिखती है जिसका नाम एमिली होता है। उसे वो प्यार करने लगता है और आपको तो पता ही है फिर क्या होता है, हॉलीवुड में प्यार होता है, फिर शादी होती है। और इस टाइम हम देखते हैं कि चेरी की एक और गर्लफ्रेंड होती है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा रूड होती है और एक ही महीने वो स्कूल जाती है और बहुत सारे फ्रेंड्स बना लेती है और पार्टी में लेके आती है और उनके साथ डांस करती है। इसलिए शायद चेरी उसके साथ ब्रेकअप कर लेता है और एमिली के साथ वापस लव में आ जाता है। अब 2002 से 2003 के बीच तक इन दोनों की लव स्टोरी चलती है, लेकिन 2003 में हम देखते हैं कि एमिली जो कहती है मुझे कनाडा, यानी कि कनाडा के अंदर मॉन्ट्रियल एक जगह है, वहाँ मुझे पढ़ने के लिए जाना है। तो अब यहाँ पे चेरी बहुत रोकने की कोशिश करता है, लेकिन एमिली नहीं मानती है और एमिली कहती है कि मुझे तो जाना ही पड़ेगा और मुझे पढ़ाई करनी है। तो यहाँ पर हम देखते हैं चेरी बहुत ज़्यादा उदास हो जाता है और उसके स्टाइल में कबीर सिंह बन जाता है और कहता है कि मुझे अब आर्मी ज्वाइन करनी है। वहाँ पे जाता है आर्मी के, वहाँ पे उसका इंटरव्यू होता है और उसे सिलेक्ट कर लिया जाता है और कहते हैं कि कुछ दिनों बाद तुम्हारी ट्रेनिंग चालू होगी। तो जो उस, उन दोनों के बीच में गैप होता है, कुछ दिनों बाद जो ट्रेनिंग स्टार्ट होगी और उस दिन जो इंटरव्यू गया है उसके बीच में वो एक बार में काम करने लगता है। और यहाँ पर हम देखते हैं कि एमिली जो है उसे गुड बाय करने आती है और यहाँ पर जो चेरी होता है वो बहुत रूड तरीके से बिहेव करता है एमिली के साथ और एमिली उस जगह छोड़कर चली जाती है। और हम देखते हैं कि चेरी जब काम से वापस घर को लौटता है तो वहाँ पर एमिली होती है और एमिली कहती है कि मुझे अब मॉन्ट्रियल कनाडा नहीं जाना है। अब यहाँ पर चेरी फंस जाता है क्योंकि उसने तो अब आर्मी ज्वाइन कर ली है, इसलिए पीछे तो मुड़ नहीं सकता। तो अब यहाँ पर चेरी एमिली को समझाता है कि अब तुम्हें कनाडा चला जाना चाहिए और इतने दिनों में मैं अपनी ट्रेनिंग व्रेनिंग पूरी करके आ जाऊँगा एक दो साल में। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि चेरी जो है वो ट्रेनिंग के लिए चला जाता है अपनी आर्मी की और एमिली जो है वो अपनी पढ़ाई के लिए मॉन्ट्रियल चली जाती है।
अब यहाँ पर हम देखते हैं ट्रेनिंग चेरी की कि किस तरह से उसके आर्मी की ट्रेनिंग होती है। यहाँ पर हम उसे पुशअप करते देखते हैं, फिर डक वॉक करते देखते हैं और भी बहुत सारी प्रकार की ट्रेनिंग होती है, मतलब किस तरह से मेडिकल वाला काम करना है। और यहाँ पर ख़ास करके चेरी को मेडिकल वाली यूनिट में ही जाना होता है अपने फ्रेंड के साथ, इसलिए उसे हम लोगों को बचाते देखते हैं। लोगों को बचाते मतलब पुतले जो होते हैं लोगों के, उसको बचाते हुए देखते हैं। और बहुत सारे ट्रीटमेंट करता है, मतलब खून ज़्यादा निकले तब क्या करना है, पैर कट जाए तब क्या करना है, हाथ कट जाए और उसमें से खून निकले तब क्या करना है। तो ये ऐसी बहुत सारी ट्रेनिंग होती है और इस सब ट्रेनिंग को पास कर लेता है चेरी अपने दोस्त के साथ और मेडिकल वाली यूनिट में सिलेक्ट हो जाता है। हम ट्रेनिंग के दौरान देखते हैं कि चेरी को ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं होता है आर्मी में ज्वाइन होने का, लेकिन उसने जोश जोश में ले लिया, अब इसलिए वापस भी नहीं जा सकता। और बहुत बार वो एमिली से फ़ोन पर बात भी करता है और ये बात भी बताना भूल गया कि चेरी और एमिली की शादी हो गई होती है जब चेरी यहाँ पर आर्मी में आने वाला होता है और एमिली मॉन्ट्रियल जाने वाली होती है उस दरमियान। तो ये बहुत बार बातें करता है और हम देखते हैं कि अब चेरी तो सिलेक्ट हो गया, इसलिए उसे इराक भेज दिया जाता है जहाँ पर सही में वॉर हो रहा है।
हाजीस और अमेरिका की सेना के बीच में। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि बहुत सारे अटैक हो रहे हैं, तब चेरी जाता है, लोगों की जान बचाता है और एक बहुत गंभीर घटना देखते हैं जहाँ पर एक जो फौजी होता है उसकी पेंट की जो आंतें होती है, इंटेस्टाइन होती है, वो बाहर आ गई होती है और चेरी यहाँ पर सही में शौक दिखता है, उसके इंटेस्टाइन अंदर डालता है पेट के अंदर और मलहम पट्टी करता है और फिर उसे हेलीकॉप्टर में बिठा देता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि चेरी बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाता है और फिर वो आर्मी की जो ट्रेनिंग होती है और जो काम करना होता है आर्मी में वो पूरा कर लेता है 2005 में, मतलब दो साल 2003 से 2005 तक देता है आर्मी को और पूरी ट्रेनिंग और पूरी जो काम होता है वो पूरा करके वापस से अमेरिका में लौट आता है। और इसी दरमियान मॉन्ट्रियल से एमिली वापस आ जाती है चेरी का स्वागत करने के लिए। चेरी जब वापस लौट आता है तब हम देखते हैं कि वो पीटीएसडी का शिकार हो गया है। पीटीएसडी का फुल फॉर्म होता है पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर। अब इसमें यह होता है कि अगर आपने बहुत बहुत ज़्यादा खतरनाक घटनाएं देखी हैं तो आपके रात को सपने में आती है और आप बहुत चिंतित दिखते हैं, स्ट्रेस में रहते हैं, डिप्रेशन में रहते हैं। अब हम यहाँ पर देखते हैं कि चेरी को सपने आते हैं कि उसका दोस्त मरा है, क्योंकि जब वो आर्मी में होता है तब वहाँ देखता है कि एक कार जो होती है, जीप जो होती है आर्मी की, वो पूरी उड़ जाती है, उसमें उसके चार दोस्त होते हैं, चारों के चार इंस्टेंटली मर जाते हैं जल के। तो ये अब चेरी के सपनों में आता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में होता है चेरी, इसलिए अब तरह तरह की दवाइयाँ लेने लगता है पीटीएसडी के लिए, साइकाट्रिस्ट के पास जाता है और ये हम देखते हैं। और यहाँ पर हम देखते हैं कि एमिली और चेरी जो है वो दोनों ड्रग एडिक्ट बन एडिक्ट बन जाते हैं। मतलब जो डोपामाइन मतलब डोपिन होता है, बहुत प्रकार की जो दवाइयाँ होती है वो सिरिंज से अपने नसों के अंदर घुसाता है और नशे में आ जाता है। जैसा कि आपने ब्रेकिंग बैड में जेसी पिंकमैन को देखा होगा जेन के साथ लेते हुए, लेकिन वहाँ जेन मर जाती है, यहाँ कोई भी नहीं मरता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि दोनों के दोनों अब ड्रग एडिक्ट बन गए हैं और इन नशे के बिना नहीं जी सकते। अब आपको तो पता ही है नशे के लिए हीरोइन चाहिए, हीरोइन मतलब ड्रग्स वाला हीरोइन। अब उसके लिए बहुत सारे पैसे चाहिए होते हैं, तो अब चेरी पैसे इतने सारे कहाँ से लाएगा? तो उसका एक दोस्त होता है, उसके पास से सारे ड्रग्स खरीदता है, लेकिन पैसे जो लाने होते हैं वो बैंकों में रोबरी करके लाता है। और ख़ास बात तो ये, इसने बहुत सारी रोबरी की होती है बैंकों में, लेकिन अभी तक पकड़ा नहीं गया होता है। तो अब यहाँ पर जो दोस्त होता है वो एक रोबरी के दरमियान उसको कहीं पे गोली लग जाती है। अब कैसे लगी है गोली वो दिखाया नहीं जाता और उसकी डेथ हो जाती है, मर जाता है। उसको कहीं रोड पे छोड़ के आना पड़ता है, उसकी चीज़ें चेरी और इसका एक और दोस्त निकाल लेता है। अब यहाँ पर हम देखते हैं जो उसका दोस्त मरा होता है उसने बहुत सारा पैसा डेप्ट लिया होता है, कर्जे पे लिया होता है एक ब्लैक नाम के आदमी से, जो कि एक ड्रग डीलर ही है और बहुत ज़्यादा खतरनाक है। अब यहाँ पर हम देखते हैं लास्ट रोबरी के दरमियान चेरी जो है वो बहुत सारे पैसे रोबरी करता है और जहाँ पे वो बैंक में जो औरत होती है उसको बोलता है कि अलार्म दबा दो जिससे पुलिस आ जाए। अब यहाँ पर रोबरी तो सक्सेसफुली कर लेता है और उस ब्लैक को सारे पैसे दे देता है और सारे पैसे अपना मतलब गुनाहों से मुक्त हो जाता है, मतलब जितने भी कर्जा होता है पैसों का उससे मुक्त हो जाता है। और यहाँ पर हम देखते हैं कि रोड के बीच में चेरी दो गोलियाँ चलाता है ऊपर हवा में और बाद में पुलिस आती है और पुलिस उसे उठा के जेल में डाल देती है। अब यहाँ पर 2007 से लेकर 2021 यानी कि 14 साल की जेल होती है चेरी को। अब हम देखते हैं चेरी को कि वो बहुत ज़्यादा हद तक सुधर गया है। जेल में जाके ना ड्रग की आदत है ना किसी की भी आदत नहीं है, उसने मूछ भी अपनी उगा ली है मुंह पे। और यहाँ पर हम देखते हैं कि चेरी अब नशे से मुक्त है और उसकी बाहर जो गर्लफ्रेंड है एमिली, जिससे उसकी शादी हो गई है, वो भी अब नशे से बाहर आ गई है। और लास्ट सीन में हम देखते हैं कि चेरी जो चौदह साल बाद अब जेल से आया है, वो एमिली को देख के स्माइल करता है और यहीं पे मूवी ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों आज का मेरा वीडियो यही था। अगर आपको पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, उसके बगल में जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर, इंस्टाग्राम पर, टेलीग्राम पर कहीं भी शेयर कीजिए। और हाँ, thanks for watching.